दोस्तों, Himguard Electronics में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे एक नए कस्टमर बने हैं, उन्होंने पूछा है, सर मेरा RO ख़राब तो नहीं होगा, इसकी WARRANTY क्या है और साथ में मुझे कौन सी बातों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। दोस्तों, आपका क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है। अक्सर जब हम नया RO लगाते हैं तो कस्टमर को इतनी नॉलेज नहीं होती है, वो बस एक बार ऑन कर देता है और फिर फ़िल्टर को टैंक जब भर जाता है उसको पता कि अपने आप ऑफ हो जाता है। अब कुछ चीज़ों का जो ख्याल रखना होता है वो नहीं रखता है। सबसे पहली बात, जब RO सिस्टम यूज़ में ना हो उसको पानी की सप्लाई भी बंद कर दो उसकी, और साथ में बिजली की सप्लाई भी बंद कर दो। और RO को तभी आप ऑन करो जब पानी की सप्लाई प्रॉपर हो। अगर आपने टैंक के साथ अटैच किया है तो उस केस में आप अगर टैंक से पानी प्रॉपर प्रेशर पे आ रहा है तभी RO को ऑन करो, नहीं तो नहीं करो। अदरवाइज़ जो इसके अंदर पंप लगा होता है, एसएमपीएस लगी होती है, एसवी लगा होता है, वो खाली चलकर ख़राब हो जाएगा और गर्म होकर डैमेज हो जाएगा। वो WARRANTY में तब आता है अगर आप प्रॉपर उसका ख्याल रखोगे। अगर आप चेक ही नहीं करोगे कि पानी की सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही है और आप ऐसे ही ऑन हर वक्त ऑन रख छड़ते हो बिना सप्लाई के, पानी के ही वो लगातार चल रहा है एक दिन से दो दिन से, तो फिर वो ख़राब होगा ही होगा। उस केस में आपकी गलती है, कंपनी की कोई गलती नहीं है। कंपनी आप बार बार आपको कहती है कि फ़िल्टर को तभी आपने ऑन करना है जब पानी की सप्लाई हो। अब म्यूनसिपल काउंसिल का तीन टाइम पानी आता है, जब आए उसी वक्त आप पानी की सप्लाई प्रॉपर ऑन करो और बिजली का प्लग ऑन कर दो। अगर आप खाली ऑन करोगे तो फ़िल्टर ख़राब होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हाँ, जिन फ़िल्टरों में एलपीएस लगा होता है उसमें भी ये प्रॉब्लम आती है कि लो प्रेशर स्विच आपको बार बार अलर्ट करता है कि आपके पानी का प्रेशर कम है, लेकिन आप इग्नोर कर देते हो, फ़िल्टर को ऑन ही छोड़ देते हो। उस केस में भी अगर एसएमपीएस या पंप या फिर एसवी ख़राब होता है वो आपकी जिम्मेवारी होगी। इसलिए ख्याल रखें प्रॉपर तरीके से, जैसे आपको गाइड किया गया है, इंस्ट्रक्शंस दी गई है, उसे हिसाब से RO को ऑपरेट करें। दोस्तों, पीपी स्पान फ़िल्टर या फिर अगर आपने एमएलटी यूज़ किया है या फिर थ्रेड टाइप यूज़ किया है तो उसको हर तीन महीने के बाद आप चेक करें और अगर बदलने की ज़रूरत है तो उसको बदलें भी ज़रूर। इसके अलावा जो सेडिमेंट फ़िल्टर है और कार्बन फ़िल्टर है उसको आप साल के अंदर अंदर चेंज कर दें ताकि पानी का फ़्लो बेहतर रहे, टेस्ट अच्छा रहे और प्योरीफिकेशन बेहतर होती रहे। RO की मेम्ब्रेन स्टेटस के अनुसार इंजीनियर की सलाह लेकर ही चेंज करें, अदरवाइज़ चेंज ना करें। इसके अलावा अगर आप हफ्ते के लिए दस दिन के लिए बाहर जा रहे हैं तो RO टैंक खाली कर कर जाएं और उसके बाद दोबारा जब आप यूज़ करो तो उसको एक बार फ्लश आउट करें, एक टैंक भरकर फिर आप दोबारा यूज़ करना शुरू करें। कुछ छोटी छोटी चीज़ों का आप ख्याल रखें तो आपका RO बेहतर चलेगा और आपको कोई दिक्कत भी नहीं आएगी।
अगर आप कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करें। और एक बात और, वारंटी सिर्फ इलेक्ट्रिकल पार्ट की होती है, जो फ़िल्टर मीडिया है, सेडिमेंट, कार्बन, मेम्ब्रेन, ये ये वारंटी में नहीं आते क्योंकि ये कंज्यूमेबल आइटम है। Thank you.